Hello friends, welcome to food junction by Neha. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम क्रिस्पी बिस्किट की रेसिपी। इन बिस्कुट्स को आप कम से कम समय में और बहुत सारे बिस्किट बनाकर तैयार कर सकते हैं। बच्चों को तो ये बिस्किट बहुत पसंद आते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं Butter Biscuit बनाना। इसके लिए सबसे पहले हम एक बर्तन ले लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे 150 ग्राम बटर। ये बटर भी मैंने घर पे ही निकाला था, तो इसकी वीडियो आप मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं कि हम घी से बटर कैसे बनाते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी। इसको अब हम एक मिनट के लिए बीट कर लेंगे और याद रखिए बटर हमें रूम टेम्परेचर पर लेना है। जैसे जैसे आप इसको बीट करते जाएंगे बटर का कलर थोड़ा वाइट होता चला जाएगा और ये काफ़ी लाइट भी हो जाएगा। देखिए अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी पिसी हुई चीनी। आप चाहें तो चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ी सी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और फिर से इसे दो से तीन मिनट के लिए हम दोनों चीज़ों को अच्छे से बीट कर लेंगे ताकि चीनी और बटर अच्छे से मिक्स हो जाए और उसका एक स्मूथ सा बैटर बन जाए। देखिए ये बीट हो गई है और ये कितनी वाइट भी हो गई है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ कटोरी मैदा, बिल्कुल चुटकी भर नमक। नमक से क्या होता है, बिस्किट बहुत क्रिस्पी बने रहते हैं। और इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच छोटे इलायची का पाउडर। इससे बिस्किट में जो फ्लेवर आएगा वो बहुत ही अच्छा आएगा। आप इलायची पाउडर की जगह वेनिला एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं। और अब बारी है इसका एक डो तैयार करने की। तो हमें बिल्कुल हल्के हाथ से इसको मिक्स करना है। जिस तरीके से हम आटा गूंदते हैं उस तरीके से इसे नहीं चलाना है। इस तरीके से आप देखिए काटते हुए आपको इसे इकट्ठा करना है। बिल्कुल धीरे-धीरे चलाते हुए हम इसे एक सार कर लेंगे। देखिए अब ये सिमट गया है और अब हम इसे इस तरीके से इकट्ठा कर लेंगे। इसका डो जो होता है वो बहुत ही सॉफ्ट बनता है, तो हमें भी इसे बहुत ज़्यादा कड़े हाथ से नहीं करना है। इनके बिस्किट आप काफ़ी दिनों तक भी स्टोर कर सकते हैं और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। चलिए आटा हमारा तैयार है। तब तक हम गैस पर एक कढ़ाई रख देते हैं और इसको ढक देंगे। जितने हम बिस्किट तैयार करेंगे उतने हमारा ये गैस वाला ओवन तैयार हो जाएगा। चलिए अब बिस्किट बना लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने एक बटर पेपर ले लिया है और इस तरीके से आटे की एक लोई ले ली है। थोड़ी बड़ी लोई ली है ताकि हम एक बार में काफ़ी सारे बिस्किट्स तैयार कर सकें। और पेपर को हाफ में फोल्ड कर कर इस तरीके से हम इसे बेल लेंगे। देखिए पेपर में सिलवट आ रही है, इसलिए मैं बार-बार इसे एक सार कर कर फिर बेल रही हूँ।
इसको हम पराठे की तरह पतला बेल लेंगे। और यहाँ पे अब मैंने लिए हैं कुछ कटर। ये अलग अलग शेप के कटर हैं तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास कटर नहीं हो तो आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, मैं आपको बताती हूँ कि हम बिना कटर के बिस्किट कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कुछ शेप कट कर लेती हूँ। देखिए, ये शेप्स कितनी प्यारी लग रही हैं और बच्चों को इस तरीके की शेप के बिस्किट खाने बहुत पसंद आते हैं। देखिए, शेप से कट लगाकर चाकू की सहायता से हम इसे उठा लेंगे और एक थाली में इकट्ठा कर लेंगे और बहुत ही आसानी से ये शेप निकल आती है। अब मैं बिना कटर के बिस्किट बनाती हूँ। तो यहाँ मैंने छोटी सी एक लोई ले ली है और हाथों की सहायता से इसे इस तरीके से गोल कर लिया है और अब हम एक फॉक लेंगे और इस तरीके से इस पे निशान लगा देंगे। देखिए कितना सुंदर डिज़ाइन बन गया है और इधर हमारी कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है। तो यहाँ पे हम नीचे रखेंगे एक स्टैंड और उसके ऊपर ये प्लेट रख देंगे। प्लेट जो है कढ़ाई से टच नहीं करनी चाहिए और इसको अब हम ढक देते हैं। तो गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और पाँच मिनट इसे फुल गैस पर और दस मिनट हम इसे मीडियम गैस पर बेक करेंगे और बीच में इसे एक बार देख लेंगे। देखिए, मैं आपको टर्न करके दिखा रही हूँ, ये एक साइड से थोड़ा सा सिक गया है, पर अभी ये थोड़े कच्चे हैं तो हम इसे पाँच मिनट के लिए और बेक करेंगे। टोटल हम इन्हें पंद्रह मिनट बेक करेंगे और पंद्रह मिनट बाद देखिए, ये बिस्कुट कितने अच्छे से सिक गए हैं और कितना प्यारा इनका कलर आया है। ये थोड़े पतले बिस्किट हैं, इसलिए आपको ये दोनों तरफ़ से ब्राउन लग रहे हैं और जो हाथ से बनाए थे वो थोड़े वाइट हैं ऊपर से। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये दोनों ही बिस्किट बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो गए हैं, एकदम परफेक्ट सिके हैं। तो देखिए कितने टेस्टी बिस्किट हमारे तैयार हुए हैं। अब जब भी बिस्किट खाने का मन हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching. और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Bye bye.